उदाहरण के तौर पर अगर हम देखें कि किसी नगर की जनसंख्या तेरह लाख पंचानवे हजार नौ सौ अड़तीस है। ये संख्या ऐसी है जिसको याद रख पाना या इसकी तुलना कर पाना कहीं ना कहीं कठिन होगा। तो हम इसे अप्रोक्सीमेशन के द्वारा तेरह लाख छियानवे हजार भी कर सकते हैं। तेरह लाख छियानवे हजार, तेरह लाख पंचानवे हजार नौ सौ अड़तीस की अपेक्षा एक ऐसी संख्या है जो संक्षिप्त हो जाती है और उसको याद रखना सरल हो जाता है। अब अगर हम उपसाधन की रीतियों की बात करें तो इसकी तीन रीतियां होती हैं। पहली रीति निकटतम पूर्णांक तक उपसाधन, जैसे कि पांच हजार चार सौ बत्तीस दशमलव नौ नौ आठ तीन को हम पांच हजार चार सौ तैंतीस रुपए भी कह सकते हैं। यहाँ पर विशेष बात यह है कि अगर दशमलव के बाद की संख्या पांच से अधिक है, यानी कि आधे से अधिक है, पॉइंट फाइव से अधिक है, तो उसके आगे की संख्या को हम, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि दो को हमने तीन बना दिया, ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि पॉइंट के आगे नौ था। ठीक इसी तरह दूसरी रीति, कुछ अंकों को जोड़कर उपसाधन। अगर अंकों को जोड़कर उपसाधन करना हो तो किस प्रकार करेंगे? मान लीजिए एक संख्या सात हजार नौ सौ छियानवे है, राउंड फिगर में लाने के लिए हम इसमें अगर चार को जोड़ दें तो ये आठ हजार हो जाएगी। आठ हजार की जो संख्या है वो याद रखने के योग्य, समझने के योग्य या गणना के योग्य हो सकती है। तीसरी रीति की अगर हम बात करें तो कुछ अंकों को छोड़कर उपसाधन, यानी कि एक संख्या अगर आठ हजार पांच है तो हम इसको उपसाधन करने के लिए हम इसमें पांच को घटा सकते हैं और आठ हजार की संख्या प्राप्त कर सकते हैं। जब कुछ अंकों को जोड़कर उपसाधन हो तो उसमें हमको कुछ अंकों को जोड़ना है और कुछ अंकों को छोड़कर उपसाधन है तो हमें उसमें कुछ अंकों को घटाना पड़ेगा। चौथी विधि जो है वो है सम अंक विधि का नियम। आइए सबसे पहले देखते हैं कि निकटतम पूर्णांक तक उपसाधन किस प्रकार किया जाता है। इसे हम उदाहरण के आधार पर समझेंगे। इसके बारे में यह जान लेना जरूरी है कि उपसाधन किस सीमा तक किया जाता है। जैसे कि हमने पूर्व में जाना कि दशमलव के बाद की संख्या पांच या उससे बड़ी है तो हम अंतिम संख्या को एक अंक आगे बढ़ा सकते हैं। जैसे कि निकटतम हजार तक अगर हमें उपसाधन करना हो तो हम नौ लाख तिरालीस हजार पांच सौ सत्यासी के स्थान पर नौ लाख चौवालीस हजार भी लिख सकते हैं, यानी कि इसमें हम कुछ अंकों को जोड़ सकते हैं। वैसे ही ग्यारह हजार तीन सौ इक्कीस के स्थान पर हम ग्यारह हजार भी लिख सकते हैं।
यानी कि हम कुछ अंकों को घटा सकते हैं। दूसरे, अगर हम निकटतम सैकड़ा तक उपसाधन करें तो हम यहाँ पर देखते हैं कि नौ लाख तिरालीस हजार पाँच सौ सत्यासी के स्थान पर हम नौ लाख तिरालीस हजार छह सौ लिख सकते हैं। क्योंकि यहाँ पर हम बात निकटतम सैकड़ा की कर रहे हैं, इसलिए हमने सैकड़ा के आंकड़े को लिया है, यानी कि पाँच सौ सत्यासी को हमने बढ़ाकर 600 किया है। वैसे ही दूसरे उदाहरण में 11,321 के स्थान पर 11,300 किया जा सकता है। 11,300 में हमने 321 का आंकड़ा लिया और 321 के आंकड़ों को 11,300 हमने किया। चूंकि हमको सैकड़ा तक करना था, इसलिए हमने सैकड़े के आंकड़े को ही लिया है। इसी तरह निकटतम दहाई तक अगर परिशुद्ध करना, उपसाधन करना है तो नौ लाख तिरालीस हजार पाँच सौ सत्यासी के स्थान पर नौ लाख तिरालीस हजार पाँच सौ नब्बे किया जा सकता है। यहाँ पर स्पष्ट हो रहा है कि क्योंकि ये उपसाधन निकटतम दहाई अंक तक है, इसलिए हमने सत्यासी जो कि दहाई का अंक है को नब्बे में परिवर्तित कर दिया है। वैसे ही 11,321 के स्थान पर हमने 21 का दहाई अंक 20 कर लिया है, यानी कि घटाकर 20 कर लिया है, तो ये आंकड़ा हमारा 11,320 हो जाता है। चौथी प्रक्रिया निकटतम एक दशमलव अंक तक। दशमलव अंकों की अगर हम बात करें तो हमने पहले भी जाना कि अगर दशमलव के बाद की संख्या पांच या पांच से अधिक हो तो दशमलव के पहले का जो अंक होता है, या क्योंकि हम यहाँ पर दशमलव अंक तक की बात कर रहे हैं तो दशमलव के आगे का एक अंक बढ़ जाएगा। जैसे एक सौ चौवन दशमलव छह सात छह, इस संख्या में हम देख रहे हैं कि दशमलव के बाद छह लिखा हुआ है जो कि पांच से अधिक है। यही कारण है कि हम इसको एक सौ चौवन दशमलव सात यानी कि एक सौ चौवन दशमलव छह सात छह के स्थान पर एक सौ चौवन दशमलव सात लिखकर उपसाधन कर सकते हैं। वैसे ही निकटतम दो दशमलव तक अंकों को उपसाधित करने के लिए हम एक सौ चौवन दशमलव छह सात छह के स्थान पर एक सौ चौवन दशमलव छह आठ कर सकते हैं। ऐसा हम इसलिए कर सकते हैं क्योंकि एक सौ चौवन दशमलव छह सात छह में अगर हम दो दशमलव अंकों को देखें तो दोनों सात और छह है जो कि पांच से ज्यादा है, इसलिए हम सात के स्थान पर आठ लिख सकते हैं। उसी प्रकार पंद्रह दशमलव एक दो छह के स्थान पर हम पंद्रह दशमलव एक तीन लिख सकते हैं। ऐसा इसलिए किया जा सकता है क्योंकि पंद्रह दशमलव एक दो छह में, क्योंकि पंद्रह दशमलव एक दो छह में अंतिम अंक छह है जो कि पांच से ज्यादा है, इसलिए दो की संख्या को हम तीन भी लिख सकते हैं। ठीक इसी प्रकार बीस दशमलव एक तीन तीन के स्थान पर अभी भी हम बीस दशमलव एक तीन ही लिखेंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि दशमलव के बाद एक तीन तीन यानी अंतिम संख्या तीन दी हुई है जो कि पांच से कम है। यही कारण है कि हम दशमलव के बाद एक तीन ही संख्या को लेंगे। दूसरे नियम को अगर हम देखें जहां हम कुछ अंकों को जोड़कर उपसाधन करते हैं तो इसे हम कुछ उदाहरणों द्वारा इस प्रकार समझ सकते हैं। निकटतम हजार तक अगर हम उपसाधन करना चाहें तो नौ लाख चौवालीस हजार पांच सौ सत्यासी के स्थान पर हम नौ लाख चौवालीस हजार लिख सकते हैं। वैसे ही ग्यारह हजार तीन सौ इक्कीस के स्थान पर हम बारह हजार कर सकते हैं। ऐसा हमने इसलिए किया क्योंकि हमारी ये विधि कहती है कि कुछ अंकों को जोड़कर उपसाधन किया जाए। ये आंकड़े निकटतम हजार तक है। अगर इन आंकड़ों को सैकड़ा तक लेना है तो क्या स्थिति मिलेगी? इस समय हम नौ लाख तिरालीस हजार पांच सौ सत्यासी के स्थान पर नौ लाख तिरालीस हजार छह सौ यानी कि हमने पांच सौ सत्यासी में कुछ अंक जोड़कर उसे छह सौ बना दिया है और हमारी संख्या नौ लाख तिरालीस हजार छह सौ हो गई है। वैसे ही ग्यारह हजार तीन सौ इक्कीस के स्थान पर ग्यारह हजार चार सौ लिखा जा सकता है। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि हमको कुछ अंकों को जोड़कर उपसाधन करना था, इसलिए हमने 321 में कुछ अंकों को जोड़कर 11321 को 11400 कर दिया। अब अगर उपसाधन निकटतम दहाई अंक तक करना हो तो हम नौ लाख तिरालीस हजार पांच सौ सत्यासी के स्थान पर लगभग नौ लाख तिरालीस हजार पांच सौ नब्बे कर सकते हैं। यानी कि दहाई के अंक जो सत्यासी थे उनको हमने नब्बे मान लिया। उसी प्रकार 11321 के स्थान पर हम 11330 लिख सकते हैं। चौथी बात, अगर हम निकटतम एक दशमलव अंक तक उपसाधन की बात करें तो हम एक सौ चौवन दशमलव छह सात छह के स्थान पर एक सौ चौवन दशमलव सात लिख सकते हैं। ऐसा हम इसलिए कर सकते हैं क्योंकि दशमलव के बाद छह का अंक है जो कि पांच से बड़ा है।
उसी तरह पंद्रह दशमलव एक दो छह के स्थान पर हम लगभग पंद्रह दशमलव दो लिख सकते हैं। अब अगर बात हम कुछ अंकों को छोड़कर उपसाधन की करें तो यह इस प्रक्रिया में अगर निकटतम हज़ार तक उपसाधन करना हो तो हम नौ लाख तिरालीस हज़ार पाँच सौ सत्यासी के स्थान पर नौ लाख तिरालीस हज़ार लिखेंगे। यानी कि यहाँ पर यह स्पष्ट हो रहा है कि पाँच सौ सत्यासी को छोड़ दिया गया। वैसे ही 11,321 के स्थान पर हम 11,000 लिखेंगे और 321 को छोड़ देंगे। दूसरी बात, अगर हम निकटतम सैकड़ों तक उपसाधन करें तो नौ लाख तिरालीस हजार पाँच सौ सत्यासी के स्थान पर लगभग नौ लाख तिरालीस हजार पाँच सौ लिखेंगे। यानी कि हमने सैकड़े के अंकों में पाँच सौ सत्यासी के स्थान पर 500 का प्रयोग किया। उसी प्रकार 11,321 के स्थान पर हमने 11,300 का प्रयोग किया और यहाँ पर हमने 21 का आंकड़ा छोड़ दिया। निकटतम दहाई अंक तक की अगर हम बात करें तो नौ लाख तिरालीस हजार पाँच सौ सत्यासी के स्थान पर लगभग नौ लाख तिरालीस हजार पाँच सौ अस्सी लिख सकते हैं। यानी कि दहाई के अंकों में हमने सात को छोड़ दिया और पाँच सौ सत्यासी को हमने 580 बना लिया। 11,321 के स्थान पर लगभग 11,320 यानी कि एक को छोड़कर 11,320 भी लिखा जा सकता है। अगर हम निकटतम एक दशमलव तक की बात करें तो हम देखते हैं कि एक सौ चौवन दशमलव छह सात छह की जगह पे हम एक सौ चौवन दशमलव सात लिख सकते हैं और पंद्रह दशमलव एक दो छह के स्थान पर हम केवल पंद्रह दशमलव एक लिख सकते हैं।
अब देखते हैं सम अंक विधि नियम क्या है। सम अंक विधि नियम में क्या होता है, हम इसका प्रयोग तभी करते हैं जब संख्याएँ जो हो वो दशमलव में दी गई हों। इनके बारे में अगर हम अच्छे से जानकारी लें तो हम देखते हैं कि एक तो संख्याएँ जब दशमलव में दी गई हों तब हम इनका प्रयोग करते हैं, और यदि वास्तविक संख्या में से छोड़ने वाला अंक पाँच है और अंतिम अंक से पहला अंक अगर सम है, यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि अंतिम से पहला अंक अगर सम है तो उस कंडीशन में हम पाँच को खत्म करके वास्तविक संख्या में कोई परिवर्तन नहीं करते हैं। लेकिन अगर विषम है तो वास्तविक संख्या को अंतिम संख्या से समाप्त करके एक आगे बढ़ा देते हैं। कैसे, इसको हम एक उदाहरण से समझते हैं। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि पहले वास्तविक अंक जो दिया है वो सत्ताईस दशमलव पाँच पाँच है अब हम देख रहे हैं कि अंतिम के अंक से पहले का अंक जो है, यानी कि पाँच के पहले का अंक जो है वो भी पाँच है, यानी कि वो विषम है। तो इसके नियम के अनुसार यहाँ पर जो 27 के बाद की संख्या है, क्योंकि ये विषम है तो एक बढ़ा दिया जाएगा। एक अगर हम इसमें बढ़ा देंगे तो ये सत्ताईस दशमलव छह हो जाएगा। दूसरी अगर हम बात करें, अगर सत्ताईस दशमलव चार पाँच दिया हुआ है तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि पाँच के आगे की जो संख्या है चार, वो सम है। अब इस कंडीशन में जब पाँच के आगे की जो संख्या हो वो अगर सम हो तो वहाँ पर हम दशमलव के बाद की संख्या में कोई परिवर्तन नहीं करते हैं, तो सत्ताईस दशमलव चार पाँच का जो आंकड़ा है वो सत्ताईस दशमलव चार ही रहेगा। अब आइए देखते हैं कि क्यों किया जाता है उपसाधन या क्या है इसके उद्देश्य। उद्देश्यों की अगर हम बात करें तो सामान्य सी बात है कि जटिलताओं को सरल बनाना ही इसका मुख्य उद्देश्य है। हमने देखा कि किस प्रकार लाख से हजार से लेकर सैकड़ा और दहाई तक जब हम इनको राउंड ऑफ कर देते हैं, आसान कर देते हैं हम दशमलव से जब हम इनको पूर्णांकों में ला लेते हैं तो ये बहुत ही आसान हो जाते हैं। तो जटिल जो प्रक्रिया होती है कैलकुलेशन की, उसको सरल बनाने के लिए उपसाधन करना यानी अप्रोक्सीमेशन करना जरूरी होता है। वैसे ही बड़ी संख्याओं को छोटा कर दिया जाए। बड़ी संख्याओं को छोटा करने का मतलब इतना भी ज़्यादा अंतर ना लाया जाए कि पूरे अनुसंधान के जो समंक हैं वो अस्त व्यस्त हो जाएं या गलत हो जाएं, यानी कम से कम उनको इतना छोटा किया जाए कि जो समंकों का संकलन है वो भी अव्यवस्थित ना हो और जो निर्णय आ रहे हैं, जो आंकड़े आ रहे हैं वो भी शुद्धता के निकटतम स्तर तक हो। वैसे इनके उद्देश्यों की बात करें तो एक तो पॉइंट में जो चीज़ें होती हैं उनको याद रखना थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो इसको आसान बनाने के लिए, समझने योग्य बनाने के लिए भी हम उपसाधन करते हैं। उसी तरह गणना करने में जब हम पॉइंट्स के कैलकुलेशन करते हैं तो थोड़ी सी दिक्कत जाती है, त्रुटि की संभावना ज़्यादा होती है, उसको आसान बनाने के लिए हम उसको राउंड ऑफ कर देते हैं। ये तो रही इसके उद्देश्यों की बात। अब अगर हम बात करें सांख्यिकी विभ्रम की, जो कि इसका तीसरा स्टेप है। जब हम संपादन की बात करते हैं तो परिशुद्धता और उपसाधन के बाद आता है सांख्यिकीय विभ्रम। नाम से स्पष्ट है, सांख्यिकी से संबंधित जो गलतियां होती हैं वो सांख्यिकी विभ्रम होती है। त्रुटियों की बात अगर हम करते हैं तो गणित से संबंधित जो अशुद्धियां होती है, कई बार हम चालीस लिखते लिखते चार सौ लिख देते हैं, कई बार हम फार्मूलों में कंफ्यूज हो जाते हैं और कुछ की जगह कुछ फार्मूला लगा देते हैं। तो यहाँ पर जो गलतियां होती हैं वो गणितीय अशुद्धियां होती हैं। लेकिन सांख्यिकी विभ्रम तब उत्पन्न होता है जब हम सांख्यिकी की किसी रीति का प्रयोग करते समय कोई गड़बड़ी करते हैं।
जैसे मान लीजिए हमने इसके पहले के अध्यायों में देखा कि किस तरह से समंकों की या हमारे अनुसंधान के जो क्षेत्र होते हैं उनमें सजातीयता या विजातीयता के आधार पर हम समंकों के संकलन की जो रीतियां हैं उसको अप्लाई करते हैं, ये हमने देखा है। वहां पर अगर हमने गलत कोई रीति अप्लाई कर दी, गलत किसी रीति का चयन हमने कर लिया, तो जाहिर सी बात है कि सांख्यिकी विभ्रम, वहां पर जो गलती होगी, वहां पर जो त्रुटि उत्पन्न होगी, वही त्रुटि सांख्यिकी विभ्रम कहलाती है। उदाहरण के तौर पर हमने देखा कि निदर्शन में सामान्य दैव निदर्शन होता है और पूरी तरीके से सोची समझी प्रक्रिया के आधार पर भी निदर्शन होता है। कई क्षेत्र ऐसे होते हैं जहां पर दैव निदर्शन से काम नहीं चलता है, सोच विचार कर हमको वहां पे न्यादर्श का चयन करना पड़ता है। ऐसे क्षेत्रों में अगर हम दैव निदर्शन का प्रयोग कर देते हैं तो जो हमको आंकड़े मिलेंगे वो गलत होंगे, उनसे हम जो निर्णय निकालेंगे वो गलत निर्णय निकल सकते हैं। तो इस तरह के जो गलत निर्णय के कारण जो अशुद्धियाँ होती है, जो त्रुटियाँ होती हैं, वास्तव में वे ही सांख्यिकी की त्रुटियां होती है, यानी सांख्यिकी विभ्रम कहलाता है। अब अगर हम यहाँ पर विभ्रम के बारे में अगर हम एक शॉर्ट में जानना चाहें तो हम यह कह सकते हैं कि विभ्रम बराबर वास्तविक मूल्य माइनस अनुमानित मूल्य, यानी कि हमने उदाहरण के तौर पर हम देखते हैं कि गणितीय अशुद्धता में हम देखते हैं कि 42 छात्र हैं और हम गलती से उसको 40 पढ़ लिए, यहाँ पर जो शुद्धि हुई वो गणती हुई, लेकिन 10 बेंच है, प्रत्येक बेंच पर 4 छात्र बैठता है, इस आधार पर हमने कैलकुलेशन कर दिया कि 40 छात्र होते हैं, हमारे पास 40 छात्रों का आंकड़ा है। लेकिन हो सकता है कि किसी बेंच पे 3 ही बैठा हो, या हो सकता है किसी बेंच पे 5 बैठ गए हों, तो यहाँ पर कैलकुलेशन में 19-20 का अंतर आ जाता है, या तो वो उनचालीस हो सकते हैं या फिर वो इकचालीस हो सकते हैं। तो यहाँ पर जो वास्तविक और अनुमानित मूल्य में जो अंतर आता है, वास्तव में वही विभ्रम जो है वो सांख्यिकी विभ्रम कहलाता है। हमने गणित की भी अशुद्धियाँ देखी कि गणित की अशुद्धियाँ किनको कहते हैं, और हमने ये भी देखा कि सांख्यिकी के विभ्रम क्या है। वास्तव में जो गणितीय अशुद्धियाँ होती हैं वे मिस्टेक या अशुद्धियाँ कहलाती हैं, और सांख्यिकी अशुद्धियाँ जो होती हैं वो विभ्रम कहलाती हैं। थोड़ा सा इनमें अंतर है, एक छोट कुछ बिंदुओं के आधार पर हम देखते हैं कि इनमें कौन-कौन से अंतर हैं। अगर हम विभ्रम यानी एरर या हम कहें कि सांख्यिकीय जो त्रुटियां होती है उनकी अगर हम बात करते हैं तो हम देखते हैं ये क्यों उत्पन्न होती है। गलत रीतियों का हमने चुनाव कर लिया, या जो समंक हमको मिले वो अपर्याप्त थे, या हमको जो समंक मिले वो अशुद्ध थे, तो ये जो है सांख्यिकी विभ्रम उत्पन्न होता है। त्रुटियों की अगर हम बात करें तो अज्ञानता से या असावधानीवश हड़बड़ी में, जैसे मैंने बताया कि 40 को 42 पढ़ लिया है, कई बार हम ये गलती करते हैं, हम 400 को 4000 लिख देते हैं या 4000 को हम 400 लिख देते हैं, तो इस तरह की जो त्रुटियां होती है बाय मिस्टेक होती हैं, इसलिए इनको मिस्टेक यानी अशुद्धियाँ कहा जाता है।
वैसे ही अगर हम दूसरे अंतर की बात करें तो हम देखते हैं कि इनमें जो गलतियाँ होती है वो समंकों के संकलन, विश्लेषण या निष्कर्षण के दौरान होती हैं, यानी कि संपूर्ण अनुसंधान की प्रक्रिया के दौरान कभी भी हो सकती हैं। वैसे ही अगर हम त्रुटियों की बात करें तो इसका कोई क्रम नहीं है। कभी भी कोई गणितीय कोई फार्मूला आपने गलत लगा दिया, संख्या को आपने कभी गलत लिख दिया, तो किसी भी समय में वो त्रुटियां हो सकती हैं। तीसरे अंतर की बात करें तो सांख्यिकी विभ्रम जो होता है अनैच्छिक होता है, यानी गलती से हो जाता है। जैसे मैंने बताया कि दैव निदर्शन का प्रयोग नहीं करना चाहिए था लेकिन कर दिया गया, तो वो गलती से हुआ, तो ये विभ्रम जो होता है अनैच्छिक होता है। लेकिन गणितीय जो अशुद्धियाँ होती हैं कई बार अपने अनुसार निष्कर्ष निकालने के लिए आंकड़ों को हेर फेर करके गलत कर दिया जाता है, गलती उसमें कर दी जाती है। वैसे अगर हम इसके चौथे अंतर की बात करें तो जो सांख्यिकी विभ्रम होते हैं उनमें थोड़ा अनुमान लगाया जा सकता है कि थोड़ी सी मिस्टेक, थोड़ी सी डिफरेंस जो है थोड़ा सा वो आएगा। हमने देखा कि किस प्रकार हम आंकड़ों को दशमलव के बाद संख्याओं को देखते हुए शुद्ध करते हैं, यानी हम उसको अप्रोक्सीमेशन करते हैं, तो हम अनुमान लगा लेते हैं कि तीन चार का डिफरेंस शायद आएगा। लेकिन गल, ग, जो गणितीय अशुद्धियां हैं वो बाय मिस्टेक होती हैं, हम खुद नहीं समझ पाते कि हमने कहाँ पे गलती की है, तो हम इसके रिजल्ट का अनुमान सही सही नहीं लगा पाते हैं। तो ये कुछ अंतर है दोनों में, जिसके आधार पर हम देखते हैं कि सांख्यिकी जो गलतियां हैं वो गणितीय गलतियों से काफ़ी अलग हैं। अब अगर हम बात करें विभ्रम के प्रकार की, तो ये दो प्रकार के होते हैं, निदर्शन संबंधी विभ्रम और गैर निदर्शन संबंधी विभ्रम। निदर्शन संबंधी विभ्रम की जब हम बात करते हैं तो ये भी अपने आप में दो प्रकार के होते हैं, अभिनत विभ्रम और अनभिनत विभ्रम। अब अभिनत विभ्रम की अगर हम बात करें तो ये इसलिए होते हैं क्योंकि कई बार हम कैलकुलेशन की गलत रीतियों का चयन कर लेते हैं। माध्य की जगह माध्यिका निकाल दिया गया, बहुलक निकालना था और, और कोई प्रक्रिया अपना ली गई, कुछ और निकाल दिया गया। तो इस तरह की जो दोषपूर्ण रीतियाँ होती है वहाँ पर अभिनत विभ्रम उत्पन्न हो जाता है। क्यों उत्पन्न होता है, कुछ और भी इसके कारण होते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं गलत न्यादर्श का आपने चयन कर लिया, गलत न्यादर्श की विधियों का आपने चयन कर लिया। विधियों के बारे में आप बहुत अच्छे से जान चुके हैं तो इसके बारे में बहुत ज़्यादा यहाँ बताने की जरूरत नहीं है। वैसे ही अगर गलत सूचना प्राप्त हो गई, प्रगणकों की नियुक्ति करते हैं हम सूचना प्राप्त करने के लिए, आपने किसी ऐसे प्रगणक की नियुक्ति कर दी है जिसे उस क्षेत्र के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं थी, यानी कि वो जो सूचना लेके आया वो कहीं गलत थी, थोड़ी बहुत उसमें त्रुटियां थी। तो ये कुछ ऐसे कारण होते हैं जिनके कारण ये समस्या निदर्शन संबंधी विभ्रम की समस्या इनमें उत्पन्न होती है। वैसे ही अभी अगर हम बात करें अनभिनत विभ्रम की, तो ये सामान्य से त्रुटियाँ होती हैं और बहुत मेजर इसके कोई कारण नहीं होते हैं। ये आंकड़ों के प्रकार कुछ ऐसे होते हैं, आंकड़ों का स्वभाव कुछ ऐसा होता है जहाँ त्रुटियाँ उत्पन्न हो जाती हैं। बहुत ज़्यादा कोई विशेषता इनकी नहीं है कहा जा सकता है। वैसे ही अगर हम गैर निदर्शन विभ्रम की बात करें तो गैर निदर्शन जैसे कि नाम से स्पष्ट है कि इसमें बहुत ज़्यादा हम कोई नियम कानून नहीं लगा सकते कि रीतियों के कारण अशुद्ध हुई या कैलकुलेशन के कारण गलत हुआ या गलत फार्मूला लगाने के कारण गलत हुआ। क्या होता है कि कितनी भी अच्छे से या कितने भी सावधानी से सांख्यिकीय संबंधों या सांख्यिकीय जो गणित होते हैं उनको हम हल कर लें या आंकड़ों का संकलन कर लें, इस पूरी प्रक्रिया में कहीं ना कहीं ऐसी भूल चूक हो जाती है, कमी या वृद्धि आंकड़ों को लिखने में या समझने में हो जाती है कि छोटी मोटी अशुद्धियाँ हमेशा बनी रहती है। बहुत प्रयास करके भी हम इन अशुद्धियों को पूरा का पूरा ख़त्म नहीं कर पाते हैं। तो ये इस तरह की जो अशुद्धियाँ होती हैं वो गैर निदर्शन अशुद्धियाँ कहलाती हैं। कुछ थोड़े बहुत अंतर भी है इनमें, देखते हैं निदर्शन अशुद्धियों और गैर निदर्शन अशुद्धियों में क्या अंतर है।
अभिनत तथा अनभिनत विभ्रम में अंतर। अभिनत विभ्रम या तो धनात्मक होंगे या ऋणात्मक, यानी कि किसी एक ही दिशा में बढ़ने वाले होते हैं। जबकि अनभिनत विभ्रम की बात करें तो ये विभ्रम धनात्मक और ऋणात्मक दोनों ही दिशाओं में बढ़ सकते हैं। दूसरा इसमें एक अंतर यह है कि अभिनत विभ्रम संचयी प्रकृति के होते हैं, यानी कि इनमें पदों की संख्या में वृद्धि के साथ-साथ विभ्रम की मात्रा में भी वृद्धि होती जाती है। जबकि अनभिनत विभ्रम में पदों की संख्या में वृद्धि के साथ-साथ विभ्रम की मात्रा में भी क्षतिपूरक प्रकृति के कारण कमी हो जाती है। तीसरे अंतर की बात करें तो हम देखते हैं कि अभिनत विभ्रम प्रायः विभ्रम प्रगण के पक्षपात के कारण उत्पन्न होते हैं, जबकि अनभिनत विभ्रम स्वाभाविक रूप से ही उत्पन्न हो सकते हैं। चौथा इसमें एक अंतर यह भी है कि अभिनत विभ्रम के स्रोत को ज्ञात करके उसे दूर करने का प्रयास किया जा सकता है, लेकिन अनभिनत विभ्रम के प्रभावों को निष्क्रिय करने के लिए पदों की संख्या में वृद्धि करनी पड़ती है। इसी प्रकार अभिनत विभ्रम परिणाम पर बुरा प्रभाव डालते हैं, लेकिन अनभिनत विभ्रम परिणाम पर बहुत अधिक बुरा प्रभाव नहीं डालते। विभ्रम के माप को कैलकुलेट करने के लिए हम दो सूत्रों का प्रयोग करते हैं। पहला, S E equal to one minus R square upon under root N. दूसरा P E equal to zero point six seven four five one minus R square upon under root N. यहाँ आर को कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन के लिए दर्शाया जाता है, एन को टोटल नंबर के लिए। इसी प्रकार एस ई को हम स्टैंडर्ड एरर और पी ई को हम प्रोबेबल एरर के लिए प्रदर्शित करते हैं।